140 करोड़ की आबादी वाले देश की बात करते हैं तो उसमें 140 करोड़ तरह के ओपिनियंस पैदा होते हैं किसी भी फ़ील्ड में।
हम्म
और ज़रूरी नहीं हर फ़ील्ड के ओपिनियंस जो पैदा हो रहे हैं, जो उसमें नए नए लोग आ रहे हैं, उनसे हम एग्री करें। ये प्रॉब्लम होती है लेगेसी प्रॉब्लम एक देखते हैं। लेगेसी प्रॉब्लम जैसे हम अगर बात करें बॉलीवुड की फिल्म्स की बात करें तो फिल्म्स में एक आदमी पैदा आता है, वो बहुत पैशनेट होता है, वो बहुत पैशन से अपने किसी प्रोजेक्ट पे काम करता है, वो दुनिया को एक स्टोरी बताना चाहता है, उस स्टोरी पे वो काम करता है।
हम्म
एक एक मेथड एक्टर आता है, वो बहुत अपनी जान लगा के एक्टिंग करता है, ठीक, वो फ़िल्म हिट होती है, वो
हम्म
हम्म,
क्लास कल्ट क्लासिक बन जाती है, ठीक। अब उस फ़िल्म के कल्ट क्लासिक बनने से उस सिनेमा का हिंदुस्तान की आवाम के बीच में एक जगह बनती है।
हाँ।
हम्म समझ रहा हूँ समझ रहा हूँ।
मेरी बात समझना। अब उस बनी बनाई जगह पे कोई आदमी आता है जिसको कोई परवाह नहीं है कि क्या एक्टिंग है, क्या स्टोरी है, क्या डायरेक्शन है,
हम्म
बस उनके पिताजी थे इसलिए वो
वो नहीं नहीं नहीं, वो एक रैंडम फ़िल्म बनाता है, एक ऐसी फ़िल्म जिस जिसके जो जो जिस व्यक्ति के अंदर उस आर्ट के लिए कोई रिस्पेक्ट नहीं है,
हाँ हाँ। वो हाँ।
कमर्शियल सिनेमा
कमर्शियल सिनेमा जो भी एक्स वाई जेड बोल लो, ठीक है, लेकिन फिर भी उस फ़िल्म को भी देखने वाला तुमको बहुत बड़ी ऑडियंस मिल जाएगी,
हम्म हम्म
वो ज़्यादा हिट हो जाती है।
ठीक। अब अब मसला ये है कि जो व्यक्ति जो, जो बहुत पैशनेट था, जिसने इस रास्ते को बनाया, क्या वो कहे कि नहीं नहीं तुम उससे न्याय नहीं कर सकते हो तो तुमको हटा दिया जाए?
जी
हटाया नहीं जा सकता है।
हम्म
क्यों नहीं हटाया जा सकता है? क्योंकि हमें हम चीज़ों को बना तो सकते हैं, लेकिन हम उन्हें नियंत्रित नहीं कर सकते हैं।
नहीं कर सकते।
जैसे फॉर एग्जांपल जो कुछ भी निर्माण है, किसी भी प्रकार का निर्माण है, जैसे कोई लेखक कोई किताब लिखता है, वो लिखने के लिए स्वतंत्र है, और
हम्म
तो टिप्पणी तो होंगी।
जब तक और जब तक वो जीवित है तब तक वो समझाने के लिए भी स्वतंत्र है कि हमने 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 जो लिखा उसका मतलब क्या है।
हाँ,
लेकिन अंततोगत्वा किस उस किताब को लोग कैसे समझेंगे वो पढ़ने वालों
सही बात है।
सही बात है।
पे ही है, पढ़ने वालों पे ही है, वो वैसे वैसे मतलब निकालेगा,
सही बात है। जो पढ़ रहा है जैसा मतलब निकालना चाहे।
डिपेंड करता है कि आदमी का माइंड फ्रेम क्या है।
डिपेंड करता है आदमी का और किस देश काल परिस्थिति में वो उस चीज़
हम्म, हम्म,
पढ़ी जा
को
वो सही बात है,
रही
देख रहा है,
कंटेक्स्ट की बात होती है।
हाँ।
पढ़ी जा रही है, ठीक है।
फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेके चलेगा इंसान।
हाँ, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कोई व्यक्ति क्या खा रहा है, क्या पहन रहा है, इसमें हम हमेशा हमेशा हमको पॉजिटिव एटीट्यूड रखना चाहिए।
हम्म
हम किसी से ये कहें कि जो तुम खा रहे हो वो गलत है, जो तुम पहन रहे हो वो सही नहीं है, ये अप्रोच ही सही नहीं है। हम सिर्फ एक जो गुरु नानक जी का उदाहरण है, हम लकीर को काट के उसको छोटा नहीं कर सकते,
हम्म हम्म हम्म, उससे
हम्म
सीधी बात है।
बड़ी लकीर खींच सकते हैं बस।
हाँ, हमें जो प्रयास करना चाहिए, अगर हम प्रयास करें इस दिशा में, तो अगर किसी व्यक्ति को ये लगे कि this is worth fighting for,
हम्म हम्म हम्म।
हम्म।
तो उसको ये सोचना चाहिए कि we must build a positive force.